चिंतन भी होना है आगे, कांग्रेस पार्टी लगातार कह रही है वो करेगी। जो पहला ये फैसला लिया गया कि चलिए जितने प्रदेश अध्यक्ष हैं पहले वो इस्तीफा दे दीजिए, ये आप क्या देखते हैं? ये पैरासिटामोल से थोड़ा ऊपर बढ़े हैं कि नहीं बढ़े हैं?
पैरासीटामोल के साथ इससे कुछ संजीवनी नहीं मिलने वाली।
संजीवनी या इससे लग रहा है आपको कुछ?
जैसे आपने जिक्र किया लल्लू साहब की क्या गलती है बताइए मुझे।
हाँ। हम्म।
अजय कुमार लल्लू जो हैं वो इस पूरे इलेक्शन में कहाँ थे?
हम्म।
नहीं थे ना, प्रियंका गांधी थी ना। तो प्रियंका गांधी को आगे आकर कहना चाहिए था कि नहीं अजय लल्लू जी की जिम्मेदारी नहीं है, मैं इस जिम्मेदारी को ऑन करती हूँ क्योंकि मेरे लीडरशिप में, मेरे डायरेक्शन में ये चुनाव लड़ा गया तो मैं उस पर जाती हूँ।
जिम्मेदारी नहीं है मेरी।
लेकिन वहां आप चुप हो जाते हैं और जो Navjot Singh Sidhu को बनाते हैं उसकी जिम्मेदारी भी आप नहीं लेते हैं।
हम्म।
कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष आप हैं तो आप क्यों ये रोज रोज कि भाई अर्पिता जी ने कह दिया नहीं नहीं अर्पिता कह रही है तब मुझे इस्तीफा नहीं देना है।
हम्म।
आप तय कीजिए ना, आप ये इसको अपनी दुकान समझ के ये लालच क्यों कर रहे हैं?
हम्म।
अब मैं कह रहा हूं कि यदि आप इसको अपना पार्टी समझते हैं, अपनी दुकान समझते हैं, अपना परिवार समझते हैं, तो उसके भले के लिए भी छोड़ देना चाहिए।
हम्म।
कई बार होता ना कि भाई प्रोफेशनल लोगों, अब नए लोगों को मौका दें। ये किया जा सकता था ज्यादा से ज्यादा कि गांधी परिवार अपने किसी व्यक्ति को बनाता कि भाई हम इसको अध्यक्ष बना रहे हैं, जिम्मेदारी दे रहे हैं और ये चुनाव लड़ेंगे, और आप बैकग्राउंड में बैठते कि ठीक है कोई गलती है, कोई जरूरत है तो आपको हम साथ देंगे, जैसे घरों में होता है।
हम्म।
एक उम्र के बाद जो दादाजी हैं, ग्रैंड पेरेंट्स है, वो घर में बैठते हैं ना, या वो हर दिन दखल देते हैं।
हम्म। हम्म। नहीं, आप जैसे कह रहे हैं कि हमारे लोकतंत्र में जो प्रदेश अध्यक्ष है उसकी जिम्मेदारी सब सर्वोपरि हो जाती है, सबसे ताकत उसके ऊपर है।
ताकत भी
क्या वो ताकत आप महसूस करते हैं Navjot Singh Sidhu को पंजाब में मिली? जो जेपी नड्डा की स्थिति आज बीजेपी में है, क्या आप उसका 10 या 20 परसेंट भी Navjot Singh Sidhu को देखते हैं? क्योंकि आप चन्नी को ले आते हैं बिना, जाहिर सी बात जो उस समय उनके रिएक्शन देख रहे थे उनसे बहुत सहमति नहीं थी कि चन्नी को आप सीएम के चेहरे पर सामने लाइए। तो आप क्या Navjot Singh Sidhu को लाए हैं तो सिर्फ पूरी पावर, जो ताकत के जिक्र आप कर रहे हैं, वो ताकत Navjot Singh Sidhu को दी गई थी पंजाब में?
मुझे लगता है दी गई थी।
हम्म।
चन्नी को बनाना, देखिए दो चीजें अलग अलग हैं।
हम्म।
चन्नी को चीफ मिनिस्टर बनाना कांग्रेस का एक पॉलिटिकल जरूरत थी और वो मेरे ख्याल से बेहतर फैसला था।
हम्म।
एक दलित मुख्यमंत्री बनाकर उन्होंने आम आदमी पार्टी को, अकाली दल को और इनको एक तरफ कर दिया था, प्रेशर में कर दिया था कि भाई दलित चीफ मिनिस्टर का फेस है।
हम्म।
ये पॉलिटिकल डिसीजन होते हैं, आप उसको माने ना माने किसी तरह से। आज जब वो अंबेडकर और भगत सिंह को लाए तो वो भी एक ऑप्टिक्स है ना, तो वो ऑप्टिक्स था और उसमें नवजोत Sidhu को पूरा मौका दिया गया था। जितना यदि केवल आप समझते हैं कि चीफ मिनिस्टर बनाना ही एक मौका है तो मैं नहीं समझता।
हम्म।
और मैं बता सकता हूं कि जो पॉलिटिक्स चल रही थी उसमें Navjot Singh Sidhu चीफ मिनिस्टर भी होते तब भी कांग्रेस का हाल इससे ज्यादा खराब नहीं हो, मतलब इससे ज्यादा बेहतर नहीं हो सकता था।
हम्म।
तो मौका उनको मिला, लेकिन आप मौके को दूसरे तरीके से देख रहे हैं क्योंकि आप बार बार समझ रहे हैं कि मुझे चीफ मिनिस्टर ही बनना है। चीफ मिनिस्टर बनने के लिए भी आपको प्रूव करना पड़ेगा।
हम्म।
आप यदि प्रूव करते, मैं बात कह रहा हूं फिर से कि आज नहीं बनते तो वो एक महीने छह महीने बाद, साल भर बाद नवजोत सिंह सिद्धू,
तो आप आप नवजोत सिंह सिद्धू का भविष्य क्या देखते हैं? क्योंकि आज बीजेपी सोच रही होगी अच्छा हुआ सही वक्त पर बीजेपी का साथ छोड़कर चले गए, राहत की सांस ले रही है, तो अब तो उनके पास आगे भविष्य क्या बचता है?
मैं कह रहा हूं तीनों पार्टी राहत की सांस ले रही है।
कौन सी पार्टी उनको खुले बाहों से लेगी? आम आदमी पार्टी पर भी संभावना तब तक थी जब तक ये रिजल्ट नहीं आए थे। आम आदमी पार्टी को भी लग रहा था हो सकता है सिद्धू को ले आए तो कोई फायदा हो, लेकिन अब जो यथास्थिति दिखी है पंजाब में, नवजोत सिंह सिद्धू जिस तरीके से उन्होंने तहलका मचा दी, चन्नी, अमरिंदर और ये सारा कुछ, जिनको संभाल पाना कितना मुश्किल हुआ, तो कौन सी ऐसी पार्टी है जो अब उनको ले सकती है अपने साथ?
नहीं, नवजोत सिंह मतलब एक तो देखिए राजनीतिक भविष्य इतनी जल्दी खत्म नहीं होता, बहुत बार आते हैं जाते हैं, चढ़ाव भी होते हैं, उतार भी होते हैं, चलता रहता है।
तो उनका भविष्य आप क्या देखते हैं?
आज जिनको निकाला गया वो भी वापस आ जाते हैं, मुख्यमंत्री बन जाते हैं।
हम्म
तो इसलिए ये कहना कि नवजोत सिंह सिद्धू का पॉलिटिकल करियर खत्म हो गया वो नहीं है।
हम्म
और वैसे सिद्धू साहब तो बहुत ही उनका जो अनुभव और वो है प्रतिभा, वो बहुत कमाल की है, ज्यादा है टैलेंट जो है उनमें।
हम्म हम्म
क्रिकेट का भी टैलेंट अभी बाकी है उनका, तो हमेशा अभी छक्के लगाते ही रहते हैं, पॉलिटिक्स में रहते हैं तब भी छक्के लगाते हैं, बाउल भी करते हैं।
हाँ, बाकी वो ट्विटर पे चल ही रहा है अंजना अर्चना पू, पूरन सिंह वाला।
<laughs> तो स्पोर्ट्स तो उनके पास टैलेंट बहुत है और पॉलिटिकल करियर ऐसे खत्म नहीं होता।
हम्म
आज भी नवजोत सिंह सिद्धू खुद इंट्रोस्पेक्ट कर रहे हैं तो मैं समझता हूं कि वो एक ताकतवर हो सकते हैं, क्योंकि वो बहुत पॉपुलर फेस है।
हम्म
इस बात को मानना ही चाहिए कि नवजोत सिंह सिद्धू एक पॉपुलर फेस है और वो लोगों पर बहुत असर डालते हैं, लेकिन वो राइट ट्रैक पर नहीं चल रहे।
हम्म लेकिन वो वो।